हेलो my dear students, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे और ज़ोरों शोरों से अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे, क्योंकि मैंने आपको pre board date sheet share कर दी थी, तो बहुत कम टाइम बचा है। 20-21 डेज़ के बाद आपके प्री बोर्ड स्टार्ट हो जाएंगे और then आपके term 1 स्टार्ट हो जाएंगे। सो, यहाँ पे आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ है। गुड न्यूज़ ये है कि CBSE आपके लिए बहुत सारा कंटेंट प्रोवाइड कर रहा है। यस स्टूडेंट्स, यहाँ पे मैं आपको बहुत ही अच्छी चीज़ बताने वाली हूँ और आपके लिए जो CBSE का कंटेंट है वो बहुत ज़्यादा यूजफुल हो सकता है। देखिए, जो CBSE है ना, वही आपका बोर्ड एग्जाम देता है। तो CBSE कोई भी कंटेंट रिलीज करता है, कोई भी चीज़ देता है, कोई भी स्टडी मटेरियल देता है, उसको पढ़ना, उसको करना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि कोई भी बुक उतनी ऑथेंटिक नहीं हो सकती जितना CBSE का कंटेंट होता है। ठीक है, इसके बारे में मैं आपको क्यों बता रही हूँ, CBSE ने देखिए sample Paper तो आपको पहले ही प्रोवाइड कर दिया था और मैंने आपको sample Paper करवाया भी था, कैसे डाउनलोड करना है वो भी बताया था। यहाँ पे आपको CBSE देने जा रहा है क्वेश्चन बैंक। ओके, पहले केवल CBSE ने साइंस, मैथ, इंग्लिश का क्वेश्चन बैंक दिया था, अभी CBSE और भी क्वेश्चन बैंक दे रहा है, नए क्वेश्चंस दे रहा है। और जो आप लोग बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहते हो कि भाई कॉम्पिटेंसी बेस्ड जो क्वेश्चन है, जो हमारे केस स्टडी क्वेश्चन है, कहाँ से प्रैक्टिस करें, बुक में 2-3 क्वेश्चन है, कैसे करें, किस तरह के क्वेश्चन आएंगे, तो CBSE ये आप लोग को देने जा रहा है। ठीक है जी, ध्यान से समझ लीजिए कैसे आपको डाउनलोड करना है, कहाँ से मिलना है। और सेकंड थिंग मैं आपको ये भी बता दूं कि जिन बच्चों ने बुक खरीदी है ओसवाल या एडुकार्ट, वहाँ पे जो केस स्टडी क्वेश्चन दिया गया है ना, वो भी यहीं से लिया गया है। अगर आप यहाँ पे क्वेश्चन बैंक को, CBSE का क्वेश्चन बैंक खोल के चेक करोगे तो आप पाओगे कि यहीं से ओसवाल और एडुकार्ट वालों ने उठाया है क्वेश्चन। ठीक है, कोई नया क्वेश्चन नहीं फॉर्म करके दिया है आप लोग को। तो अगर आप बुक नहीं भी खरीदे हैं तो भी आप यहाँ से प्रैक्टिस कर लीजिए, बराबर ही है। अब देख लेते हैं कि आपको करना क्या है। तो सबसे पहले देखिए, हम लोग CBSE की ऑफिशियल वेबसाइट है, आप गूगल पे जाएंगे और CBSE टाइप करेंगे, CBSE, जस्ट CBSE टाइप करेंगे और पहली वेबसाइट खोल के आप इस वेबसाइट पे आ जाएंगे। अब आपको करना क्या है, ये देखिए आपको ये जो ग्रीन बार नज़र आ रहा है, है ना, ग्रीन बार, इसमें एक न्यू टैब अपडेट हुआ है। ये न्यू टैब क्या है, न्यू टैब है CBE रिसोर्सेस, ठीक है, कॉम्पिटेंसी बेस्ड, ठीक है, एग्जामिनेशन रिसोर्सेज CBE। तो CBE ये जो येलो कलर से न्यू टैब अपडेट हुआ है ना, यही हमारे काम का है। आपको इस टैब को क्या करना है, जस्ट क्लिक कर देना है। जब आप क्लिक करोगे तो देखिए आपके लिए क्या क्या चीज़ें, एक न्यू पेज खुल जाएगा और यहाँ पे लिखेगा according to new education policy. New education के पॉलिसी के अकॉर्डिंग हम क्या कर रहे हैं, हम बच्चों के एनालिसिस पे ध्यान दे रहे हैं, हम बच्चों को केस स्टडी और उनकी थिंकिंग को इम्प्रूव करना चाहते हैं, ना कि उन्हें रट्टू तोता बनाना चाहते हैं। सो देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है, स्क्रॉल करके नीचे आप लोग जाएंगे, फिर देखिए यहाँ पे CBE का आपको बता रखा है कॉम्पिटेंसी बेस्ड एजुकेशन। तो CBE आपके CBSE एग्जामिनेशन में इंट्रोड्यूस किया गया है कि आपको कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिलने वाले हैं। ठीक है जी, तो अब आपको यहाँ पे जाना है नीचे स्क्रॉल करके। अब देखिए यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है कुछ पेजेस। ये है curriculum design, this is your teaching and learning and this is your assessment. तो हमें कहाँ पे जाना है? असेसमेंट पे जाना है। ये असेसमेंट किसने दिया है? ये असेसमेंट CBSE ने दिया है, ठीक है। आप लोग इस असेसमेंट को डीओई से कंफ्यूज नहीं होंगे। जो दिल्ली के स्टूडेंट्स हैं उन्हें असेसमेंट मिलता है, वो डीओई की तरफ से मिलता है, दिल्ली गवर्नमेंट की तरफ से मिलता है, लेकिन CBSE सेंट्रल है जो आपका बोर्ड एग्जामिनेशन देगा, ठीक है जी। तो अब आपको क्या करना है, देखिए ये सारे टैब हैं। अब आपको क्या करना है, हम कहाँ किसके लिए जा रहे हैं, क्वेश्चन बैंक स्टडी मटेरियल के लिए जा रहे हैं। अब आपको देखिए इस, इस असेसमेंट पे क्लिक कर देना है। जब आप इस असेसमेंट पे क्लिक करोगे तो देखो यहाँ पे आपको नीचे लिखा हुआ है CBSE question bank for class 10। ये नया इंट्रोड्यूस किया है CBSE ने, अभी तक ये वेबसाइट पे नहीं था, अभी ये न्यू आया है। और भी नई चीज़ें आपको इसमें देखोगे, नई चीज़ें CBSE ऐड करेगा और जो भी ऐड करेगा मैं आपको सबसे पहले अपडेट दे देती हूँ। कोई भी नया CBSE की तरफ से अपडेट होता है वो हम आपके साथ शेयर करते हैं, जिससे आप उसका पूरा बेनिफिट ले सकें। अब यहाँ पे लिखा हुआ है CBSE question bank for class 10, आपको यही करना है, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन बैंक पे जब आप क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे अभी देखिए मैं आपको दो चीज़ें बताऊंगी। यहाँ पे जब आप क्वेश्चन बैंक पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको तीन क्वेश्चन बैंक नजर आएंगे class 10 के लिए, इंग्लिश, मैथमेटिक्स, साइंस। ये पहले से थे, ये तीनों पहले से थे, अभी CBSE ने नया दिया है, वो भी मैं आपको बताऊंगी। पहले आप इसे देख सकते हैं, अगर आप इसे डाउनलोड करना चाहते हैं तो जस्ट आप इसको क्लिक करेंगे और ये आपका डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड हो जाएगा तो ये अपने आप आपका ओपन भी हो जाएगा, ठीक है। तो जब आप ओपन हो जाएगा तो आप इसे अपने फ़ोन में जो भी आपका स्पेस है, जहाँ पे भी आप डब्ल्यू पी एस में या जो भी आपकी साइट है वहाँ पे इसे खोल सकते हैं, ठीक है। जैसे मैंने इसको डाउनलोड किया तो ये ऑलरेडी मेरा ये डाउनलोड है, तो ये मेरा ओपन करके दिखा देगा। देखिए अगर आपने ओसवाल की बुक करी हो तो आप लोग देख सकते हैं क्वेश्चन केस बेस्ड जो क्वेश्चन है, ये मार्बल वाला, ये मैंने भी क्वेश्चन करवाया था, ये क्वेश्चन आपको CBSE ने दिया हुआ है, ये आपको देख सकते हैं। ये भी चैप्टर 1 में ये ग्राफ वाला क्वेश्चन, ये भी आपने देखा होगा कि ये आपने ओसवाल में किया होगा, है ना। ये वाला क्वेश्चन देखा होगा, स्टैचू वाला, ये भी आपने किया होगा। तो अगर आपने बुक नहीं लिए तो आप लोग देख सकते हैं यहीं से क्वेश्चन उठाया गया है केस बेस का, कहीं अपने आप जनरेट नहीं किया गया है। ओके, सो अभी हमें इस पर नहीं जाना है, तो अभी हम बैक जाएंगे, ठीक है। सो, ये तो हो गया कि आपको साइंस, मैथ और इसका जो क्वेश्चन बैंक है जहाँ पे कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन, ये पहले से था। अभी आपको नई चीज़ भी CBSE ने दी है, उसके लिए आपको क्या करना है, नीचे जाना है। अब यहाँ पे ये है British Council question bank, British Council question bank ये नया आया है, दिस इज न्यू, ये नया आया है, ध्यान से सुन लीजिए। जो यहाँ पे क्वेश्चन बैंक था वो पहले से CBSE ने अपडेट कर रखा था और उसमें मिक्स्ड क्वेश्चन है term 1 टर्म 2 के। यहाँ पे है British Council question bank, British Council question bank, यहाँ पे रिसोर्स डेवलपमेंट Jointly by CBSE teacher and British Council. CBSE के टीचर और ब्रिटिश काउंसिल ने मिलकर ये सपोर्ट मटेरियल जो है, ये कंटेंट है, इसको तैयार किया है। आपको पता होना चाहिए कि CBSE हमारा ऑल ओवर वर्ल्ड में चलता है। अलग अलग कुछ ऐसी कंट्रीज़ हैं जहाँ पे CBSE से स्टूडेंट्स पढ़ते हैं और CBSE इंडिया के बाहर भी चलता है। तो जो CBSE है काफ़ी इंटरनेशनल बोर्ड है और यहाँ पे ये पूरा कंटेंट प्रिपेयर किया गया है। तो यहाँ पे वर्ल्ड लेवल के कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन आपको मिलेंगे। और देखिए इनके बारे में आपको बहुत सारे लोग बताएंगे नहीं, ब्रिटिश काउंसिल क्वेश्चन बैंक इसके बारे में बहुत सारे लोग आपको बताएंगे भी नहीं और आपके टीचर्स तो हो सकता है इसके बारे में अपडेट ही ना करें। अगर हम गवर्नमेंट स्कूल के टीचर्स की बात करें, वो एनसीईआरटी तक बच्चों को लिमिट कर देते हैं, उसके आगे बढ़ ही नहीं पाते हैं। सो CBSE का कोई भी रिसोर्स आपको नहीं छोड़ना है, आपको ज़रूर करना है जो भी मिलता है। सो अगर आपको कोई बताए ना बताए, आपको मैंने बता दिया, आपको समझना है, डाउनलोड करना है और पढ़ना है, ठीक है, फ्री में है सब कुछ। अब आपको क्या करना है, ये आप लोग देख रहे हैं, इस पर जस्ट क्लिक करना है। क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए डाउनलोड का सिंबल भी आ रहा है। जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपका सब्जेक्ट आ गया है, मैथमेटिक्स, साइंस एंड इंग्लिश। जो भी आपको चाहिए उस पर क्लिक करिए। जैसे मुझे साइंस चाहिए, मैंने साइंस पे क्लिक कर दिया। तो sample science lesson plan embedded for competency based approach. तो यहाँ पे प्लान बना रखा है कॉम्पिटेंसी बेस्ड अप्रोच में कि आपका कैसे होगा। तो लेसन प्लान है यहाँ पे और यहाँ पे क्लासेस दे रखी है आपको, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्लासेस, और यहाँ पे ये बहुत अच्छी चीज़ है कि आप लोग देख सकते हो class six, class seven, class eight, class nine, ठीक है। अभी तक इन क्लासेस के लिए केवल बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए कुछ कंटेंट CBSE देता था, अदर क्लासेस के लिए नहीं। बट यहाँ पे टेन से नीचे भी सिक्स, सेवन, एट के लिए भी कंटेंट दे रखा है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे जाना है आइटम बैंक साइंस के लिए और ये भी आपका डाउनलोड हो जाएगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे ना टैब पे, तो ये डाउनलोड हो जाएगा और ये आपका खुल जाएगा। देखिए competency based education for CBSE और ब्रिटिश काउंसिल, यानी CBSE teacher and British Council ने मिलकर बनाया है। Class 10 September 2021, introduction for teachers, okay, यहाँ पे बताया हुआ है पूरा डॉक्यूमेंट के बारे में। देन आपको यहाँ पे बताया हुआ है मार्क्स, असेसमेंट, ऑब्जेक्टिव्स बता रखा है किस तरीके से होगा। ओके, फिर आइटम इंडेक्स दे रखा है। यहाँ पे भी आपको क्लास सिक्स का दे रखा है कि साइंस का किस तरीके से आपका फाइल नेम और फाइल नेम बना बना के यहाँ पे सेव कर रखा है कि क्लास सिक्स, सेवन, एट, नाइन, फिर यहाँ पे टेन, तो यहाँ पे केमिकल सब्सटेंस, केमिकल ये देखिए chemical substance ten point one chemical substance, ठीक है, केमिकल सब्सटेंस। और यहाँ पे आपको ये सारा बना के दिया हुआ है, फाइल्स बना के दी हुई है। जैसे कि अगर हम इस फाइल को खोलते हैं केमिकल सब्सटेंस, और ये फाइल को खोलते हैं, आपको अपनी क्लास और चैप्टर के अकॉर्डिंग देखना होगा। सो जब आप फाइल खोलोगे तो ये ओपन हो जाएगा।
ठीक है, ओके, अभी ये टैब काम नहीं कर रहा है, देखते हैं आगे। 10.1 केमिकल सब्सटेंस, ओके। नीचे जब आप इसे स्क्रॉल करके आएंगे ना तो यहाँ पे आपको क्वेश्चंस मिलने शुरू हो जाएंगे। तो आपको ये देखना होगा कि term 1 के जो चैप्टर है वो वाले क्वेश्चंस आप लोग देख सकते हो। जैसे यहाँ पे दे रखा है डायग्राम में डाइजेस्टिव सिस्टम है और यहाँ पे कुछ पॉइंट्स दे रखे हैं कि आपको इन्हें आइडेंटिफाई करना है, ठीक है, A B C D E F, okay. और इसके बाद फिर यहाँ पे आपको दे रखा है identify the letters of the diagram were, क्या क्या डायग्राम है वो आपको बताना है। सो यहाँ पे इसके बाद बता भी रखा है कि सलाइवा प्रोड्यूस, फिर यहाँ पे आपको बता रखा है, ठीक है, state the name of organ, organ का नाम बताना है। एक डायग्राम दे रखा है और उसी से क्वेश्चन पूछ रखा है। तो ऐसे आपके एग्जाम में भी क्वेश्चन आ सकता है कि डायग्राम दे के उसमें आपको लोकेट करके पूछेगा। CBSE sample paper में भी इस तरह के क्वेश्चन दिए थे। उसके बाद रिक्वायर्ड बैलेंस डाइट, ठीक है, तो यहाँ पे आपको क्वेश्चंस देखने होंगे जो term 1 के लिए आपके जो क्वेश्चंस यूज हो सकते हैं वो क्वेश्चंस आपको निकालना होगा। जैसे calcium oxide react vigorously with water, okay, ये आप लोग देख सकते हैं question. State explain the type of reaction between calcium oxide and water, ठीक है, 1 मार्क के क्वेश्चंस। सो ये आप लोग को देखना पड़ेगा कौन से आपके term 1 के, क्योंकि यहाँ पे आपको पूरा डिज़ाइन कर रखा है और यहाँ पे आंसर भी आपको इसी में मिल जाएगा। आपको एक ही डॉक्यूमेंट डाउनलोड करना है और ये साइंस 10 एम टी यानी class 10 के लिए है और यहाँ पे आंसर भी आपको नीचे ही मिल जाएंगे। सो इस तरीके से आप डाउनलोड कर सकते हैं। हम बैक चलेंगे, ठीक है, वेबसाइट पे वापस आ जाएंगे। इसके अलावा देखिए आपको क्या करना है, ये आपका क्वेश्चन बैंक, दो चीज़ें मैंने बता दी। एक तो आपका यहाँ से डायरेक्ट आप लोग क्वेश्चन बैंक ले सकते हो, CBSE question bank, ठीक है, यहाँ से ले सकते हो। साइंस मैथ ब्रिटिश काउंसिल वाला यहाँ से चाहें तो यहाँ से भी प्रैक्टिस कर सकते हैं आप लोग, साइंस मैथ्स और इंग्लिश का सभी क्लासेस के लिए है। इसके अलावा practice question paper, practice question paper ये भी आपको क्लास वाइज दिया हुआ है, तो प्रैक्टिस क्वेश्चन पेपर पे भी, भी जाएंगे तो आप लोग देख लो, ये क्लास 3 से शुरू होता है, क्लास 3 4 5 6, ठीक है, 7 8 9, ये क्लास 9 तक के लिए है कि प्रैक्टिस क्वेश्चन पेपर इनको मिल जाएंगे। और सी सी टी वीकली है, ये भी एक नई चीज़ अपडेट हुई है, तो यहाँ पे इसको आप दीक्षा पोर्टल से जाके स्टूडेंट टीचर या वीकली जो भी आपको कंटेंट चाहिए वो यहाँ से मिल जाएगा। सो ये CBSE एक न्यू पेज ऐड कर रहा है जहाँ पे ये सारी चीज़ें दे रहा है आपको। सो ये पूरा अपडेट था, I hope आपको समझ में आ गया हो और आप लोग यहाँ से क्वेश्चन बैंक से क्वेश्चन लेके केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर सकते हो। For more updates please do subscribe, like, share, comment करना ना भूलें। साथ में अगर आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो आपको बता दूं कि आपको class 10th के लिए स्पेशल प्लेलिस्ट है PKD science, PKD maths, PKD English, वहाँ से जाके 2021-22 के सभी लेक्चर्स आप लोग फ्री ऑफ कॉस्ट देख सकते हैं और उनके पीडीएफ आप लोग टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हैं।